आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है हमारे चैनल प्रोनेक्स लाइटिंग एन इलेक्ट्रिकल्स पे आज हम दो बहुत ही पॉपिलर फैंस का कमपैरिजन करने जा रहे हैं रेनेसा प्लस नैचरल ओकुड और क्रॉम्टन साइलेंट प्रो बीलडीसी फैंस इन दोनों ही फैंस का हम रन टेस्ट करेंगे और एक कमप्लीट कमपैरिजन देखेंगे इस वीडियो के अंदर इन दोनों फैंस के डिस्पले क्योंकि वर्नवी इलेक्ट्रिकल्स और श्री साई इलेक्रिकल्स नॉइडा पर लगे हुए हैं तो गोल्डन ओकुड कलर और नैचरल ओकुड कलर ये दूसरे कलर्स के मुकाबले थोड़े महंगे हैं पांसो शेसो का डिफरेंस है पर ये देखने में बहुती सुन्दर लगते हैं आपके सामने ये फैन यहाँ पे लगा हुआ है आप देख सकते हैं नीचे तरफ जो ब्ल्यू कलर की एलेडी से नाइट लैम की तरह भी काम करती है और स्पीड इंडिकेटर की तरह भी काम करती है तो जो भी स्पीड होगी जब भी आप रिमोट पे स्पीड एड़ेस्ट करेंगे तो यहाँ पे आपको पता लग जाएगा कि अभी आपका फैन के स्पीड पर चल रहा है तो आप देख सकते हैं इसका ऑपरेशन बहुती सुन्दर है यह पंखा रिमोट देख सकते हैं छोटा सा डूरेबल सा रिमोट है जिसके अंदर बूस्ट मोट टाइमर और स्लीप मोट मौट मौझूद है तो इस फैन के अगर online ratings के बात करें तो बहुत ही भैतरीन है 5 star rating बहुत ही जादा है 1 star rating ना के बराबर है 4.3 rating इसकी एक average online पे आपको मिल जाएगी जो इसकी technical details है वो मैं आपको screen पर दिखा दूँगा इस fan का review करने के बाद आप इससे सबसे पहले closely देख लीजिए side angle से और नीचे बैटकर ये fan कैसा दिखेगा वो आप देख लीजिए और lastly आप इसका noise level भी एक बार check कर लीजिए यहां पर आप कुछ technical details देख सकते हैं इस fan की तो यह fan सिर्फ 28 watt बिजली लेता है और 32 watt बिजली लेता है boost mode के ओपर 340 इसका rpm है 220 इसका air delivery है 0.99 power factor बहुत ही अच्छा है किसी दरीगे की energy इसमें waste नहीं होती तीन साल की warranty आपको इस fan में मिलती है साथ ही यह fan anti-dust भी है और इसका remote 20 feet तक की धूरी से काम कर सकता है रनीसर प्लस का review करने के बाद हमने विजिट करा वर्नवी एलेक्रिकल्स पे यहां पर आप अपने सामने देख सकते हैं कि क्रॉम्टन का silent pro all white color में installed है इस fan का चलिए review करकर देखते हैं तो सबसे पहले जो इंट्रेस्टिंग सीज़ है इसका remote उसकी बात कर लेते हैं यहां पर जो है five speed options दे रखे हैं one two three four and five तो एटम बग की तरह नहीं है कि आपको speed minus speed minus पर बार बार क्लिक करना पड़ेगा अगर आपको five speed से मान लिजिए first speed पर आना है आप direct यहां पर five speed से first speed पर आ सकते हैं और यह remote RF technology के उपर काम करता है यानि कि आपको इस remote को जरूरी नहीं है कि आप fan की तरफ point करेंगे तभी यह remote काम करेगा आप कहीं से भी इसको दबा दीजिए button दबा दीजिए और यह fan काम करने लग जा तो हर बार remote को ठाकर fan की तरफ point करकर चलाने की जरूरत नहीं है आपको यहां पर और कुछ technical details इस fan की है वह हम इस fan का review करने के बाद end में बात करेंगे अगर हम लोग की बात कर लें तो यह all white वाला जो fan है सबसे सस्ता model है इस fan का 5900 में आपको यह fan मिलता है जो की बहुत ही ज प्रॉम्टन ने कुछ BLDC fans बहुत ही अच्छे आटम बग के टकर के कुछ fans launch किये हैं एनर्जियन मोडल में और silent pro के अंदर और कुछ दूसरे भी BLDC fans stylish और regular models launch करे हैं और खास बात यह है कि इनमें आपको 5 साल की warranty मिल रही है कुछ दूसरी technical details आपके screen पर आ रही है वो आप देख सकते हैं अगर आपको हमारी videos पसंद आती हैं हमारे efforts जो हम डालते हैं videos को बनाने में वो अगर आपको पसंद आता है तो video को like जरूर कर देना और channel को subscribe कर देना औ bye and take care मिलते हैं अब next video में